Hello friend, welcome to my channel. आज हम लॉन्ग आस्तीन का डिज़ाइन बनाएँगे। तो ये देखिए, आस्तीन की लंबाई मैंने 21 इंच ली है। आप अपने हिसाब से लंबाई छोटा बड़ा कर सकती हैं और इसकी चौड़ाई एक साइड से साढ़े नौ इंच है। अब हमें एक बकरम कपड़े पे ऐसे चिपका लेना है। बकरम की लंबाई ये देखिए तेरह इंच है और इसकी चौड़ाई साढ़े चार इंच है। यहाँ से कपड़े को फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। केवल एक साइड से हमें सिलाई चलानी है, दूसरे साइड में हम सिलाई नहीं चलाएँगे। अब हम इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसे दो भागों में कट कर लेंगे। अब इन दोनों कपड़े को आस्तीन के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, पहले हमारा जो आस्तीन का कपड़ा है उसे ओपन करेंगे और यहाँ किनारे की साइड में बकरम वाले कपड़े को ऐसे लगाकर सिलाई करनी है। ये देखिए, हमें यहाँ से ऐसे सिलाई करनी है। अब हम कपड़े को ऐसे घुमाकर ऊपर की तरफ सिलाई कर लेंगे। यहाँ पर धागे को लॉक करके कट कर लेंगे। अब हमें दूसरे साइड में बकरम वाले कपड़े को लगाना है। ये देखिए, अब हम इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेंगे। ये बहुत ही इजी तरीका है इस डिज़ाइन को तैयार करने का। अगर आपको पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब इन दोनों बकरम वाले कपड़े के बीच में जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हम ऐसे कट कर लेंगे। अब ये देखिए, हम इसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। इसके नोकीले से पार्ट को हम किसी भी नोकीली चीज़ की सहायता से सीधा कर लेंगे। ये देखिए, हमने दोनों साइड के कपड़े को सीधा कर लिया है। अब हम इस कपड़े को ऐसे उल्टा करेंगे। ये देखिए, इसे अच्छे से हमें इस्त्री करके यहाँ से तुरपन कर लेना है। तुरपन करने के बाद अब हम कपड़े को सीधा करेंगे और ये देखिए, ऐसे हम चूनट बनाएंगे कपड़े में। ये देखिए, दोनों साइड से हमें कपड़े को फोल्ड करके ऐसे चूनट बनाना है और यहाँ पर हमें कपड़े को लॉक कर देना है। धागे को कट करेंगे और इस कपड़े को हम उल्टा करेंगे। अब जो हमारा पीछे की साइड का चूनट का ये कपड़ा है, इसे हम ऐसे फोल्ड करके अच्छे से लॉक कर लेंगे। ये देखिए, सिलाई करके हमने इसे अच्छे से लॉक कर लिया है ऐसे। अब हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद हम कपड़े को सीधा करके फिटिंग साइज़ देते हुए हम इसकी सिलाई करेंगे। तो ये देखिए, कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है, फिर यहाँ किनारे की साइड से सिलाई चला लेनी है।
सिलाई चलाने के बाद यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हम आस्तीन के कपड़े को फोल्ड करके सीधा करेंगे। तो ये देखिए, हमने कपड़े को अच्छे से सीधा कर लिया है। अब हम इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए इस्त्री कर लेंगे। तो ये देखिए, आस्तीन के कपड़े में ऐसे चुनट बनकर आया है जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब हम इसमें फ्लावर लगाएँगे। तो उसके लिए हमें गोल शेप में बकरम को ऐसे कट करके कपड़े पे चिपका देना है। सेम साइज़ का हमें चकोर शेप में कपड़ा लेना है और ये बकरम वाले कपड़े को चकोर शेप के कपड़े में ऐसे ज्वाइंट करके सिलाई कर लेनी है। ये जो हमारा गोल शेप का कपड़ा है, इसका साइज़ आप अपने हिसाब से ले सकती हैं। यहाँ किनारे की साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। फिर ये देखिए, पीछे की साइड से हल्का सा कपड़े को ऐसे कट करेंगे। अब हम इसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। फोल्ड करके सीधा करने के बाद फ्रेंड, अब हमें डिज़ाइन को तैयार करने के लिए एक छोटा सा कपड़ा लेना है और इसे ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चलानी है। फिर हमारा जो ये वाला कपड़ा है, इसे हम बीच में से ऐसे फोल्ड करके चूनट बनाएँगे। ये देखिए, चूनट बनाने के बाद हमें चूनट को ये वाले कपड़े से ऐसे फोल्ड करके अच्छे से लॉक कर देना है सुई धागा की मदद से। फिर ये देखिए, आस्तीन के कपड़े में चूनट वाले डिज़ाइन को हम यहाँ पर ऐसे लगा लेंगे। तो इसी के साथ फ्रेंड, हमारा ये सिंपल पैटर्न में लॉन्ग sleeves design complete हुआ। Thanks for watching my video.